हम लोग thermodynamics पढ़ रहे हैं और अभी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है टॉपिक Enthalpy. इसके पहले हम लोग Internal energy भी पढ़े हैं। Internal energy को यू से रिप्रेजेंट किया जाता है और Enthalpy को एच से रिप्रेजेंट किया जाता है। हम लोग बात किए थे कि किसी भी System का Internal energy हम कैलकुलेट नहीं कर सकते, but change in Internal energy निकाल सकते हैं और उसके लिए फार्मूला आया था delta U is equal to Q plus W. Sign convention के अनुसार से क्यू डब्ल्यू का साइन पॉजिटिव भी हो सकता है और निगेटिव भी हो सकता है। Enthalpy के बारे में बात किए थे हम लोग पिछले क्लास में कि Enthalpy H is equal to होता है U plus P into V, जहां पर U Internal energy को रिप्रेजेंट करता है। जब Internal energy ही आप नहीं निकाल सकते हैं, U का वैल्यू नहीं निकाल सकते हैं, तो फिर H का वैल्यू कैसे निकालेंगे? तो फिर बाकी हम लोग एक फार्मूला डिराइव किए थे कि चेंज किया था इसको, यानी Enthalpy में जब आप चेंज लगाओगे लेफ्ट हैंड साइड में तो राइट हैंड साइड में भी चेंज लगाना होगा। यहाँ delta P into V, P pressure है और V वॉल्यूम है, तो एक बार में जब आप ब्रैकेट हटाओगे तो एक ही को चेंज करेंगे। प्रेशर को चेंज करेंगे तो वॉल्यूम सेम रह जाएगा और वॉल्यूम को चेंज करेंगे तो प्रेशर सेम रहेगा। तो अगले स्टेप में फिर हम लोग इसे लिखे थे delta U plus delta P into V plus P into delta V, और यहीं पर एक कंडीशन डाल दिए थे कि प्रेशर रिमेन कांस्टेंट, यानी कि जब प्रेशर का वैल्यू कांस्टेंट हो जाए, इफ प्रेशर रिमेन कांस्टेंट, तो जब प्रेशर को आप कांस्टेंट ही कर दिए तो चेंज इन प्रेशर का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो। इसी delta P is equal to zero के वैल्यू को यहाँ डालेंगे तो ये पूरा पार्ट जीरो, तो फाइनल रिलेशन क्या आ गया, delta H is equal to delta U plus P into delta V. और इससे रिलेटेड हम लोग हम लोग कुछ न्यूमेरिकल सोल्व किए थे पिछले क्लास में, एच यू और पी इंटू डेल्टा वी के। आगे भी क्वेश्चन आएगा, आज भी हम लोग डिस्कस करेंगे, डिराइवेशन ये किए थे हम लोग। इसी से रिलेटेड फिर यहाँ पर एक टर्म आया था heat energy in terms of internal change and enthalpy change, internal energy change and enthalpy change, यानी हीट एनर्जी से इसको रिलेट करना है, दोनों में क्या डिफरेंस है। जैसे किसी भी केमिकल रिएक्शन में एनर्जी एब्जॉर्ब भी होगा, रिलीज भी होगा, तो कभी उसको Internal energy कह दिया जाएगा और कभी उसको Enthalpy कह दिया जाएगा। अब सवाल उठता है कि कब हम इसे Internal energy कहेंगे और कब इसे हम लोग Enthalpy change करेंगे। अभी उसके बारे में बात करेंगे हम लोग। बिल्कुल बोर्ड पर देखना, पहले डिराइव करते हैं और उसी स्टेटमेंट को लिखवा देंगे। पहले Internal energy के बारे में बात करते हैं। We know.
Delta U is equal to relation क्या आता है, Q प्लस W। और देखो तो लिख सकते हैं delta U would be equal to Q minus P into delta V। याद आ रहा है क्यों लिखेंगे इसे ऐसा, क्योंकि हम लोग पढ़े हैं formula W is equal to क्या होता है, minus P into delta V। तो W की जगह पर minus P into delta V कर दिए। अब यहाँ एक कंडीशन डाल रहे हैं, if volume remain constant, if volume remain constant, यानी वॉल्यूम को कांस्टेंट कर दिया गया। तो बताओ तो जब वॉल्यूम कांस्टेंट होगा तो डेल्टा V कितने के बराबर, जीरो। अब इस delta V is equal to zero के वैल्यू को यहाँ डालोगे तो अब यहाँ रिलेशन आ जाएगा delta U would be equal to Q minus zero, या डेल्टा U किसके बराबर हो गया, Q के बराबर। पेशेंस रखोगे अभी। अब Enthalpy के बारे में बात करते हैं। We know H is equal to U plus क्या आता है, P इंटू V। और देखो delta H would be equal to delta U plus delta P into V लिख सकते हैं, और delta H would be equal to delta U plus, अब इसको ब्रैकेट हटाओ, क्या लिखेंगे हम लोग, delta P into V plus P into delta V, और delta H would be equal to delta U की जगह पर देखो तो डेल्टा U की जगह पर Q minus P into delta V लिख सकते हैं। तो यहाँ वाले स्टेप में इसकी जगह पर हम लोग लिख दिए Q minus P into delta V, क्योंकि पहले यूज कर चुके हैं, हीट एनर्जी के टर्म्स में लाना है। और ये रेस्ट जो बचा हुआ पार्ट है वो delta P into V plus P into delta V। देखो तो कुछ कैंसिल हो रहा है, minus P into delta V और ये plus P into delta V, ये दोनों पार्ट कैंसिल हो गया। क्या बचा रह गया यहाँ पे, delta H would be equal to Q plus delta P into V। यहाँ भी एक कंडीशन डाल देते हैं, इफ प्रेशर रिमेन कांस्टेंट, यानी कि जब प्रेशर के वैल्यू को हम लोग कांस्टेंट कर देते हैं, तो बताओ तो जब प्रेशर कांस्टेंट है तो डेल्टा पी का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो। अब इस डेल्टा पी के वैल्यू को यहाँ पर जीरो डालेंगे तो delta H would be equal to Q plus zero, यानी डेल्टा एच किसके बराबर हो गया, Q के बराबर।
अभी हम लोग थोड़ी देर पहले निकाले कि डेल्टा यू किसके बराबर है, क्यू के बराबर। अब यहाँ पर एक कंफ्यूजन दिख रहा है कि एक बार में आप लिख दिया delta H is equal to Q और दूसरी बार में लिख दिया delta U is equal to Q. Q heat energy है तो या तो एच के बराबर होगा या यू के बराबर होगा, दोनों के बराबर है, इसका मतलब दोनों सेम ही है क्या? नहीं, थोड़ा सा डिफरेंस है। गौर से देखो कंडीशन को, यहाँ पे क्या कांस्टेंट किया गया है, वॉल्यूम रिमेन कांस्टेंट, और यहाँ पर क्या कांस्टेंट किया गया है, बस यही मेन क्लू है। यानी कि अगर किसी प्रोसेस में, किसी रिएक्शन में प्रेशर कांस्टेंट है तो जो भी एनर्जी एब्जॉर्ब या रिलीज होगा वो Enthalpy कहा जाएगा, और अगर किसी रिएक्शन में वॉल्यूम कांस्टेंट है तो जो भी एनर्जी एब्जॉर्ब या रिलीज होगा उसे Internal energy change कहेंगे। अधिकांश रिएक्शन हम लोग खुले में कराते हैं, खुले में कराते हैं यानी कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे करा रहे होते हैं, खुले में करा रहे हैं, इसका मतलब वहां पर प्रेशर कांस्टेंट है, तो जो भी एनर्जी एब्जॉर्ब या रिलीज होगा उस कंडीशन में उसे हम लोग Enthalpy change कहते हैं, यानी डेल्टा एच कहेंगे। लेकिन अगर कोई केमिकल रिएक्शन आप क्लोज्ड कंटेनर में करा रहे हैं तो क्लोज्ड कंटेनर कहने का मतलब उसका एटमॉस्फेयर उसके अंदर का पार्ट हो गया, वॉल्यूम कांस्टेंट हो गया क्योंकि कंटेनर फिक्स है, तो जब वॉल्यूम कांस्टेंट होगा तो वहां जो भी एनर्जी एब्जॉर्ब या रिलीज होगा उसे हम लोग Internal energy change कहेंगे। और उसी को डिफ्रेंशिएट करने के लिए जब हम लोग यहाँ लिखते हैं कि delta U is equal to Q, तो ये वॉल्यूम कांस्टेंट है तो इसलिए छोटा सा भी डाल दिया जाता है, क्यू भी। और यहाँ पर क्या कांस्टेंट डाला गया है, तो यहाँ पे क्या डाल देंगे, बोलो क्लियर हुआ? फिर से एक बार, delta U is equal to value आया क्यू भी और delta H is equal to value आ गया क्यू पी। इसका मतलब है the heat energy absorbed और release during chemical reaction at constant volume is called internal energy change and the heat change at constant pressure is called enthalpy change. Since most of the chemical reaction take place at constant atmospheric pressure, इसलिए उस कंडीशन में जो भी एनर्जी एब्जॉर्ब या रिलीज होगा उसे हम लोग Internal energy ना बोल करके उस जगह पर हम लोग Enthalpy टर्म यूज करते हैं। अभी हमारे और आपके बॉडी के ऊपर में प्रेशर जो लग रहा है वो वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, यानी जो प्रेशर हम फील कर रहे हैं वही प्रेशर आप भी फील कर रहे हैं, यानी कि इस पूरे एरिया का प्रेशर वैल्यू जो है वो कांस्टेंट है। तो इसलिए यहाँ जो भी एनर्जी एब्जॉर्ब या रिलीज होगा उसे हम लोग Enthalpy कहेंगे। और वही अगर कोई chemical reaction inside the container कराया जाए क्लोज्ड कंटेनर में, तो जो एनर्जी एब्जॉर्ब या रिलीज होगा उसे हम लोग Internal energy.
बोलो समझ में आया? तो अब कोई पूछे कि एनर्जी और Enthalpy में क्या फ़र्क है, तो आप बताओगे एनर्जी भी Enthalpy ही है, बस फ़र्क इतना है कि अगर वो एनर्जी कांस्टेंट प्रेशर पर है तो उसके लिए हम लोग Enthalpy टर्म यूज करते हैं, और अगर कांस्टेंट वॉल्यूम पर है तो उसकी जगह पे हम लोग Internal energy करते हैं। दोनों एनर्जी का ही फॉर्म है, यह स्पेसिफाई कर दिया गया कि अभी यहाँ पर क्या कांस्टेंट है। हम लोग नीचे क्लासेस में पढ़ते थे तो एनर्जी यूज करते थे, अब थोड़ा बड़े हो गए हैं तब एनर्जी की बजाय हम लोग Enthalpy यूज करते हैं। तो आयोनाइजेशन एनर्जी कहीं देखोगे और कहीं आयोनाइजेशन Enthalpy देखोगे, तो मे बी अभी के पहले लग रहा होगा कि कहीं एनर्जी है और कहीं Enthalpy है, इसका क्या मतलब। लेकिन अगर ध्यान से आप बात सुन रहे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि आयोनाइजेशन एनर्जी अगर एक कांस्टेंट प्रेशर पर है तो एनर्जी की बजाय हम लोग क्या टर्म यूज करते हैं, Enthalpy यूज। क्लियर है? अब इसको नोट कर लिए, लिख लिया आप लोग। सुनो, अंडर टेंथ क्लास में भी ये टॉपिक आप पढ़े होंगे, exothermic and endothermic chemical reaction. वैसे केमिकल रिएक्शन जिसमें रिएक्शन के समय हीट एनर्जी बाहर निकल रहा हो उसे हम लोग Exothermicreaction कहते हैं। और जहां हम सप्लाई करते हैं हीट एनर्जी तब वो रिएक्शन होता है, यानी जो एब्जॉर्ब करता है उसे हम लोग Endothermicreaction कहते हैं। Exothermicreaction अगर हो रहा है किसी भी जगह पर तो आप फील करोगे कि वो गर्म हो रहा है क्योंकि हीट एनर्जी बाहर निकला। और अगर Endothermicreaction हो रहा है तो सराउंडिंग से एनर्जी एब्जॉर्ब कर रहा है तो वहाँ कूलिंग इफेक्ट प्रोड्यूस होगा। जैसे अगर आप ग्लूकोज को वाटर में डिजोल्व करो, एक गिलास पानी लो और उसमें एक चम्मच ग्लूकोज डालो, ठीक है। अब जब शरबत बना हुआ है तो उसको टेस्ट करके देखोगे तो नॉर्मल वाटर से ही वो बना है, फ्रिज का पानी नहीं लेना है, नॉर्मल वाटर लेना है। लेकिन अब आप फिल करेंगे तो वो ठंडा हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि वाटर से एनर्जी क्या कर लिया, एब्जॉर्ब कर लिया है, तो वो एंडोथर्मिक प्रोसेस है। लेकिन वही आप नॉर्मल डिटर्जेंट, सस्ता वाला जो डिटर्जेंट है, उसको आप हाथ में लेकर के पानी में डालो, बकेट में डालो अपना हाथ, तो आपको गर्म महसूस होगा। तो गर्म महसूस हुआ, इसका मतलब ये हो कि जैसे ही वाटर के साथ इंटरैक्ट किया वो Exothermicreaction शो कर रहा है। आप किसी चीज़ को बर्न करते हैं तो हीट एनर्जी बाहर निकलता है, तो वो Exothermicreaction हो। तो डेफिनेशन क्या आया? The reaction in which heat energy is evolved out is called exothermic reaction, while the reaction in which heat energy is absorbed from surrounding is called endothermic reaction. एक जो ये अंडर टेंथ क्लास तक का है। यहाँ पर थोड़ा सा चेंज क्या आया है, जो जैसे अगर हम लोग कार्बन को बर्न करते हैं ऑक्सीजन में, then it result the formation of carbon dioxide, और साथ में क्या निकलता है, हीट एनर्जी प्लस क्यू।
इसी को अगर हम लोग इसके एग्जैक्ट वैल्यू को लेकर के चलें तो इनका अमाउंट ऑफ एनर्जी जो रिलीज होता है वो 393.5 किलो जूल होता है, 393.5 किलो जूल। अगर याद रहेगा तो ठीक है, नहीं है तो आप हीट सिर्फ लिखोगे। इसी को अगर हम लोग एरो के इस तरफ में लिखें या डेल्टा एच के टर्म्स में लिखें तो ऐसे लिखा जाएगा C plus O two it give C O two and the value of delta H would be equal to minus 393.5 kilo joule. ये किस रिएक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है? एक्सोथर्मिक को। सर ये माइनस में कैसे लिख दिया, समझ में नहीं आया। साइन कन्वेंशन याद करो, बात किए थे हम लोग कि वो सारे प्रोसेस जहां System का एनर्जी कम हो रहा है वो निगेटिव में होगा और जहां बढ़ रहा है वो पॉजिटिव होगा। तो आप बताओ तो Exothermic reaction में वो एनर्जी System एब्जॉर्ब करता है या रिलीज कर रहा होता है? रिलीज कर रहा होता है, और जब रिलीज करेगा तो उसका वैल्यू किस में आएगा? माइनस में, तो इसलिए डेल्टा एच का वैल्यू माइनस हो गया। वहीं अगर किसी Endothermic reaction को देख लें, इंडोथर्मिक को, तो एक इंडोथर्मिक में है कि H2 का Cl2 से रिएक्शन कराते हैं, इट फॉर्म 2HCl और माइनस क्यू। माइनस क्यू कहने का मतलब अब ये हीट एनर्जी क्या कर रहा है? एब्जॉर्ब कर रहा है। इसको इधर लेकर के आओगे तो ऐसे भी लिख सकते हैं H2 प्लस Cl2 और प्लस Q, ये वैल्यू क्या लिखा जाएगा? 2HCl। अब इसको आप डेल्टा H के टर्म्स में लिखना चाहें तो ये लिखा जाएगा H2 plus Cl2 it give 2HCl और डेल्टा H का वैल्यू बताओ कितना हो जाएगा? प्लस Q। यहाँ माइनस और यहाँ पर क्या? प्लस। अब जो अगर ये वैल्यू 185 किलो जूल है तो प्लस 185 किलो जूल कहा जाएगा। यानी केमिकल रिएक्शन को देखोगे और केमिकल रिएक्शन को देखने से आपको पता चल जाएगा कि वो रिएक्शन एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक है। जैसे हम यहाँ पर कुछ रिएक्शन लिख रहे हैं और आपसे पूछेंगे कि वो एक्सोथर्मिक है या एंडोथर्मिक है। एक ऐसे ही रफ डाटा ले रहे हैं, value A B minus two fifty kilo joule, जब पूछेंगे तब बताना। दूसरा इस तरीके से भी लिखा जा सकता है, A plus C plus eighty kilo joule it give A C. तीसरा लिखा गया है B plus C it give B C and delta H is equal to minus twenty kilo joule. और फोर्थ है X plus Y It give X Y and delta H would be equal to plus forty kilo. अब आपको समझ में आया है तो आप बताओगे। हमें ये बताना है कि ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक है या इंडोथर्मिक है। फर्स्ट वाले रिएक्शन को बताओ, एक्सोथर्मिक है या इंडो है? क्या है? इंडोथर्मिक है, क्योंकि यहाँ क्या है, माइनस है, इसको इधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस, तो ये इंडोथर्मिक रिएक्शन है। इसको बताओ क्या है, ये भी इंडोथर्मिक है। ये प्लस करने का मतलब A plus C plus eighty kilo joule energy जब देंगे तब वो कन्वर्ट करेगा किस में, एसी में। तो यानी ये प्रोसेस भी कौन सा है, इंडोथर्मिक। ये बताओ डेल्टा एच का वैल्यू किस में है, माइनस में, इसका मतलब ये रिएक्शन कौन सा हो गया, एक्सोथर्मिक। ये बताओ एंडोथर्मिक। यानी दो तरीके से दिया रह सकता है एनर्जी, एक तो इक्वेशन में दिया रहेगा और दूसरा डेल्टा एच के टर्म्स में। डेल्टा एच के टर्म्स में दिया है निगेटिव तो एक्सो, पॉजिटिव तो इंडो। अब इक्वेशन में अगर प्रोडक्ट के साथ एनर्जी निकल रहा है तो एक्सो, और रिएक्टेंट के साथ में एनर्जी दिया जा रहा है तब वो इंडो। जैसे यहां ये माइनस था, इसका मतलब इसको अपोजिट साइड में ले जाओगे तो क्या हो जाएगा, प्लस। इसका मतलब A plus B plus two fifty kilo joule, यानी आप दे रहे हैं टू फिफ्टी किलो जूल, तब वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर रहा है, इसलिए इंडो हो गया। इस जगह पर भी वही A plus C plus eighty, इसका मतलब है क्या हो गया, इंडो। और इधर में अगर प्लस एटी रहता एसी के साथ में, इसका मतलब ए प्लस सी के कॉम्बिनेशन से एसी भी बन रहा है और 80 किलो जूल एनर्जी रिलीज भी हो रहा है, तो वो exothermicreaction को शो करता है। अब डेफिनेशन लिखवा देते हैं, फिर एग्जाम्पल नोट कर लेना।
Thanks for watching this video. अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, अगर किस तरह का समझने में कोई दिक्कत है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करेंगे उसे रिप्लाई करने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। Thank you very much.